कि नमस्क्राइब दोस्तों मैं ओनी ट्रिशन गूरू संजीब पांडे और आपका बहुत स्वागत है हेल्थ खजाना में दोस्तों आज मैं आप से जिस स्विशे पर बात करने वाला हूं थोड़ा गंबीर है लेकिन मैं ये वीडियो शुरू करने से पहले उन सभी लोगों स से हाथ जोड़कर माफी मांग लेना चाहता हूं जिनकी भावनाएं इस वीडियो को देखकर आहत होंगी लेकिन मैं मुस्कुरा कर कह रहा हूं इसका ये मतलब नहीं कि मैं मजाद कर रहा हूं हम आज बात करेंगे कि वह कौन सी चार बातें हैं जो आपके डॉक्टर आपको कभी नहीं बताएंगे जाना चाहते हैं दोस्तों मैं डॉक्टर को लेकि कुछ गरत कहने की कोशिश नहीं कर रहा हूं मैं ये नहीं कह रहा कि वह आप से कुछ छुपा रहे हैं लेकिन जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वह आपका अधिकार है जानना लेकिन आपको कभी पता नहीं चलेगा और अगर वो बाते आपको नहीं पता चलती तो वह आपको किस तरह से नुकसान पहुचा सकती है उसका क्या एफेक्ट आप पर हो सकता है और उनसे आप बचना चाहें तो आप क्या कर सकते हैं इस पूरे विश्य पर आज हम बात करेंगे तो आईए टापि हैं एलाज कराने जाते हैं या किसी शारीरिक तकलीव से गुजर रहे होते हैं और डॉक्ट के पास जाते हैं और तो आपकी तकलीफ का जो रूट काॉस है वह आपको कभी बताया नहीं जाएगा या कभी बताया नहीं जाता है वह सोच के देखें जब भी आप अपनी डॉक्टर के पास गये हैं किसी भी दिक्कत परिशानी के लिए चाहे आप डियावटीज के पेशेंट हैं चाहे हाई ब्लड प्रेशर के चाहे आपको कोई हार्ट प्राब्लम है या पॉस्ट्यों पर्स stay हैं कोई भी उबरेगं कैंसर ही क्यों नहीं स्पॉंडिल राइट्री क्यों किया आपको आपको डॉक्टर उसका रूरीट बताता है क्या वो इस पर अपना समय्व हो लगाता है कि आप कैसे परशानी में पढ़ गये किस चीज से बचा जाए तो इस परिशानी से बचा जा सकता है आप इस परिशानी के शिकार हो गए लेकिन आपके परिवार में फिर कभी कोई इस परिशानी का शिकार न हो ऐसी कोई जानकारी आपको दी जाती है क्या तो मेरी उन सब डॉक्टर्स से ये शिकायत है जो ये जानकारी अपने मरीज को नहीं देते थोड़ा टाइम इस पर लगाएं ताकि उनके परिवार के बाकी लोग उस परिशानी में पढ़ने से बच जाएं मेरे एक डॉक्टर दोस्त हैं उनसे मेरी एक बार इस पर बात हो रही थी तो पता चला कि दो ऐसी वज़ें हैं दो ऐसे कारण हैं जिस वज़े से पेशेंट को उसकी प्रॉब्लम का रूट कॉज नहीं बताए जाता नमबर वन कई बार जो सामने बैठा डॉक्टर है उसको भी उसका रूट कॉज नहीं पता होता इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है कि अगर उनको रूट कॉज नहीं पता है तो यह तो बड़ी खराब बात हो गई क्यों यह हमको आपको जो बाहर से देख रहे हैं उनको ऐसा लगता है कि डॉक्टर का मतलब हेल्थ होता है नहीं दोस्तों आपके घर में कोई डॉक्टर हो आपके कोई जानने वाले डॉक्टर हो तो उसे पूछेगा कि जब वो मेडिकल की पढ़ाई करते हैं कॉलेज में तो उनकी पढ़ाई कहां से शुरू होती है क्या पढ़ाय जाता है क्या उन्हें रूट कॉज के बारे में पढ़ाय जाता है जो हिल्थ चैलेंजस क्रियेट होती है उसके बारे में मेरी जानकारी है कि उनकी पढ़ाई शुरू होती है सिम्टम से जो आपके शरीर में के लिए क्या ड्रग्स लिए जा सकते हैं क्या दवाएं आपको दी जा सकते हैं उनकी पड़ाई इसी के आगे चलती है कि क्या लक्षण हो तो क्या ड्रग्स दिये जाएं और उन ड्रग्स के अगर कुछ बैड एफेक्स आइड एफेक्स हो तो उसके लिए कौन से ड्रग्स आ क्योंकि समय ही पैसा है अजके जुग में तो जितने टाइम में वो चार पेशेंटेंट देखते हैं उतने टाइम एक पेशेंट को क्यूं दे एक और कारण मुझे लगा एक नजानकारी दूसरा आपको टाइम नहीं देना चाहते तीसरा जानकारी है लेकिन अगर आपको भी बता देंगे तो फिर आप कैसे बार बार आओगे या हो सकता है कि आपको जानकारी हो जाए तो आप कुछ ऐसा उपाय करो कि फिर आपको वहां आने की जरूरती न पढ़े यह मैं अंदाजा लगा की कहा रहा हूँ लेकिन आप जब ऐसे पेशेंट, हॉस्पिटल या डॉक्टर की चक्र लगा रहे हैं तो आप खुद भी इस बात को मैसूस कर सकते हैं पॉइंट नंबर चू दूसरा पॉइंट यह है कि जब आपका राज चल रहा होता है और आपको बहुत सारी मेडिसिन्स प्रिस्काइब की जाती है तो कभी भी आपके डॉक्टर आपको उन मेडिसिन्स से होने वाले बैड एफेक्ट्स, इल एफेक्ट्स जिनें मेडिकल इंडस्ट्री साइड एफेक्ट कहती है प्यार से बोलने के लिए उसके बारे में नहीं बताया जाता तमाम तरह के साइड अफेक्ट्स होते हैं तमाम तरह के बैड अफेक्ट्स होते हैं मेडिसिन्स के जो सबसे कॉमन मेडिसिन्स भी यूज की जाती है छोटी छोटी तकलिफों के लिए उनके भी बहुत सारे side effects होते हैं और उनमें से कुछ medicines के गंभीर effects होते हैं जिनकी जानकारी doctors आपको नहीं देते prescription लिखते समय ये आपका अधिकार है जानना और आप बहुत सारी छुटी छुटी problems face करते हैं उस medication की वज़े से और आपको ये पता नहीं होता इसलिए आप ज़्यादा परिशान होते हैं कि ये उसी की वज़े से हो रहा है अगर फर एक्जामपल अगर किसी के blood test की report आई और hemoglobin low है और iron की tablets दी जारी हैं उसको खाने के लिए तो साथ में उसको बताना चाहिए कि ये जो iron की tablets आपको दी जारी हैं वो जो side effects है उसको बताएं नहीं तो वो एक problem दूर करने जाता है patient और दूसरी तीसरी चौथी problem face कर रहा होता है और वो सोचता है कि ये सब कुछ मेरे साथ ही क्यों हो रहा है जबकि अगर उसको ये जानकारी रहेगी कि जो medicines वो खा रहा है उसकी वज़े से उसको चक्कर आ रहा है उसकी वज़े से उसे सुस्ती बनी होई है उसकी वज़े से उसे ऐसा लगता है कि शरीर में कुछ एनरजी नहीं अगर ये सब उसे पता रहेगा तो मानसिक तोर पर पर परिशान नहीं होगा उसको पता है कि जब तक उसका ये इलाज चल रहा है तभी तक ये सब प्रॉब्लम्स हैं फिर खतम हो जाएंगी तो जो इल एफेक्ट्स है मेडिसिन के वो जानना आपका अधिकार है तीसरी कौन सी चीज है जो आपके डॉक्टर्स आपको नहीं बताते तीसरी चीज ये है कि डॉक्टर्स पेशेंट को ये नहीं कहते कि ये मैं मेडिसिन लिख रहा हूं और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे ये अश्योरंस नहीं दे रहे आज डॉक्टर्स आपको जबकि वो जब मेडिसिन लिख रहे हैं तो उन्हें ठीक से पता है अगर ठीक से पता है कि वो क्या कर रहे हैं और उसका क्या रिजल्ट होगा तो आपको ये अश्योरंस मिलना चाहिए कि ये प्रस्रिप्शन 100% आपको फिट कर देगा या आपकी जो प्रॉब्लम में वो सॉल्व कर देगा तो या तो समय के अभाव में अश्योरंस नहीं दे रहे हैं पेशन को या उन्हें खुद पर कॉन्फिडेंस नहीं है कि जो ड्रग्स वो लिख रहे हैं वो 100% जो वो चाहा रहे हैं वो ही रिजल्ट देंगे तो ये अश्योरंस मिलने से ही काफी हद पर प्रॉब्लम सौल हो जाती है लोग पहले कहते हैं आज भी जो अच्छे डॉक्टर्स हैं वो इसकी कोशिश करते हैं कि जो अपना पेशेंट है उसको 100% अश्योर कर सके हैं और ये मेरा खुद का परिस्तनल अनभव भी है मैं एक बहुत मेजर प्रॉब्लम से घुजरा था और मैं बिस्तर पे था तो उस समय बार बार मेरे दिमाग में यही चलता था कि सब ठीक हो जाएगा कि नहीं और मैं ये बार बार पूछने की कोशिश भी करता था और एक बार मैंने जोर से पूछा और I am very thankful to my doctor कि जिन्होंने था जो मेरा thought process था वो इस तरह का हो गया कि बिल्कुल ठीक हो जाएगा और मैं बिल्कुल ठीक हो गया ये भी बहुत जरूरी है and last but not least जो चौथा point है जो आपके doctors आपको नहीं बताते वो है कि वो जिस चीज़ का आपका इलाज कर रहे हैं कई बार वो खुद भी उसी problem के patient ह और कई बार अलग problem के खुद भी उसी problem के एका मतलब हुआ कि जैसे कोई eye specialist है और आप इस उमीद से उनके पास गए हैं कि आपकी आप में problem हो रही है और यह आपको चश्मा लगा हुआ है आप उतारना चाहते हैं यह आप चाहतेंगी चश्मा ना लगी और सामने जो doctor आपक कर रहा है बात कर रहा है वो खुद चश्मा लगाए हुए है है थोड़ा विरुदाबास है ना दोस्तों आप उसको हलके में ले सकते हैं पर हम उसको हलके में नहीं लेते हैं क्यों क्योंकि समधान है अब यह आपकी समझ के उपर है कि आप लेते हैं कि मैं एक nutrition expert हूँ और म मैं आपको हमेशा जो समाधान सुझाता हूँ वो nutrition के खुरूप सुझाता हूँ तो जैसे हमने अभी बात की कि वो चश्मा लगा के देख रहे हैं है वो खता है डॉक्टर की उमर 40 साल ही हूँ लेकि वो चश्मा लगा के बैठा है और आपको बताने जा रहा है कि कैसे आप आपको चश्मा नहीं लगेगा अब आपको समझदार है कि आपको क्या करना चाहिए मैं आपके सामने खड़ाओ मेरी उमर 55 साल है और अभी मैं दूर या पास किसी तरह का चश्मा नहीं लगाता मेरे कहने का यह मतलब कि आप 60 सार के उमर तक कम से कम वो जिन्दगी जी सकते हैं नियूट्रिशन के सपोर्ट से जो 30-35 साल तक ही आज लोग जी पा रहे हैं उस लाइफ को आप 60-65 साल तक कंटिन्यू कर सकते हैं अगर आपको आप ठीक से अवेर रहेंगे तो अगर आप अ पहुमा की यही राइट टाइम है जब आप अच्छे से अवेर हो जाएं जब आप नियूट्रिशन की पोशन की अच्छी जानकारी रखें क्यों इसलिए ताकि आपकी वो अभी बारी ही ना आए कि आपको किसी ऐसे प्रोसेस से गुजरना पड़े जहां आपके लिए दव पोशन दे देंगे पर्याप्त मातरा में देंगे तब तक आप इसको बेहतरी नमस्ता में रख सकते हैं तो आपको इन सब चीजों की ज़रूरत ही नहीं आएगी कि डॉक्टर आपको इन सब चीजों के बारें बताए कि क्या साइड एफेक्ट है आप से ठीक करने चले हैं पोशन के थ्रू अगर आप अपने शरीर को स्वस्त रखते हैं तो अगर आपको प्राकृतिक पोशन उपलब्ध है पर्याप्त मातरा में उपलब्ध है तो किसी बैड एफेक्ट की गुंजाईश ही नहीं रहती है आपकी रोटी का चावल का डाल का सबजी का है कोई नहीं न क्यों कि यह सब आपको प्राकृतिक रूप में पोशन उपलब्ध कराते हैं आपको अगर लगता है कि आज के खानपान से आपको प्राकृतिक रूप में पर्याप्त पोशन नहीं मिल पा रहा है तो आप हमसे सला ले सकते हैं स्क्रीन पे मेरा नंबर है आप वाट से रहें आपको root cause जानने की भी आउशकता नहीं आएगी लेकिन जानना चाहें तो फिर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मैं आए दिन patients के संपर्क में आता हूं तो पहले जो दो सवाल होते हैं उसमें पहला सवाल होता है कि यह जो आपको problem है यह कैसे हुई तो almost 99.9% लोगों का जवाब होता है कि हमें नहीं पता especially जब diabetes या high blood pressure जैसे patients ठगराते हैं जने जिन्दगी बर दवा खाने के लिए कहा गया है तो उससे मैं जरूर पूछता हूं कि आपका किसी डॉक्टर ने इलाश किया होगा ना कहीं से आपका कुछ treatment चल रहा हुआ कहीं होगा आपने तो कहते हैं हा लेकिन कुछ फाइदा नहीं हुआ हमने का फाइदा तो नहीं हुआ लेकिन क्या आपके डॉक्टर ने यह बताया कि ऐसा हुआ कैसे वो कहते हैं नहीं तो मैंने का आपका अधिकार है आप पूछिए क्यों कि आप कभी नहीं चाहेंगे कि आपक अगर आप अपने जीवन में पोशन का पूरा इंतजाम रखेंगे तो आपको ऐसे कोई रूट कॉस जानने के आशकता नहीं होगी क्यों क्योंकि आपको सिंपल सी छोटी जानकारी चाहिए होगी जो आपके स्कूल की बुक में फूड पिरामिड में दी हुई होती है आपके शरीर के हर इंडिविज्वल सेल को क्या चाहिए अगर ये जान लिया तो आपने इस पूरे शरीर का सारा इलाज जान लिया तो दोस्तों अभी से ख्याल रखें देर नहीं हुई है जब जागे तवी सवेरा आज से ही थोड़े से अवेर हो जाईए अपनी लाइफ में न्यूट्रिशन को अच्छी जगे दीजिए इंपोर्टेंस दीजिए नहीं जानकारी है जानकारी लीजिए और लड़ी किसी प्राब्लम में पढ़ गया है हमसे संपर कीजिए हम आपकी हेल्प करेंगे उससे बाहर निकलने में दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स करें और अपनी राय कमेंट में अवश्च दें दोस्तों हमारे चैनल से संबंदित सभी महत्रपूर्ण जानकारियां इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है जैसे कि आप हमसे कैसे संपर कर सकते हैं प्रिस्क्रिप्शन बनवाने के लिए और हमारी राय लेने के लिए अपनी किसी भी दिक्कत परिशानी के बारे में थैंक यू